Hello guys, welcome back to another video. आज की वीडियो में देखेंगे ग्रामीण डाक सेवा में 2022 की वैकेंसी आई है और इसमें लगभग 40,000 के अप्रोक्स वैकेंसी है। जो एग्जैक्ट है वो है अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस वैकेंसी है। तो आज की वीडियो में देखेंगे इसकी सैलरी क्या होगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, इसका फॉर्म कैसे आप अप्लाई कर पाओगे और भी चीज़ें, सभी चीज़ें डिटेल में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इसे आप सब्सक्राइब कर सकते हो। जितने भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट है आपको मिलने लगेगी। सो आप यहाँ पर देख सकते हो notification for engagement of Gramin Dak Seva, इसकी जो एप्लीकेशन है वो एक्टिव हो गई है। और जैसा कि मैंने बताया अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस वैकेंसी है। दो टाइप की पोस्ट है इसमें, एक BPM और एक है असिस्टेंट BPM। BPM का मतलब है ब्रांच पोस्ट मास्टर और ABPM का मतलब है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर है। तो दो टाइप की इसमें वैकेंसी है और इस फॉर्म को आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो Indian India post G D S online dot government dot in. मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक भी दे दूंगा, तो आप वहां से ईजिली अप्लाई कर पाओगे। जैसा कि मैंने बताया इसकी डेट आप अप्लाई कर सकते हो, आज से एक्टिव हो गई है दो मई 2022 से, और ये पूरे एक महीने से ज़्यादा का आपको टाइम मिला है, यानी कि पाँच जून 2022 इसकी लास्ट डेट होगी। जो इसकी सैलरी होगी, जो ब्रांच पोस्ट मास्टर है उसकी जो सैलरी है बारह हज़ार है, ये बेसिक पे है। इसके अलावा आपको और भी अलाउंस मिलते हैं, अभी डीए भी मिलेगा आपको जो इस सैलरी का थर्टी फोर परसेंट होता है। तो अगर आप रफली आइडिया लगा सकते हो तो फोर थाउजेंड इसमें और ऐड होगा, तो लगभग ये बारह हज़ार जो सैलरी है ये सोलह हज़ार के आसपास हो जाती है और हर साल इसमें तीन सौ साठ रुपये का इंक्रीमेंट भी होता है। ऐसे ही आप असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और डाक सेवक जो इसकी सैलरी है दस हज़ार है, इसमें भी आप इसका थर्टी फोर परसेंट निकाल के ऐड कर लेना, लगभग तीन हज़ार और ऐड कर लोगे तो इसमें तेरह हज़ार से ज़्यादा ही आपकी सैलरी बनेगी। और इसमें जो ईयरली इंक्रीमेंट होगा वो तीन सौ रुपये के लगभग होता है। इसके अलावा भी और भी अलाउंस मिलते हैं, यहाँ पर डिटेल दिया है, देख सकते हो आप। जो इसकी एज लिमिट है मिनिमम अट्ठारह साल है और मैक्सिमम फोर्टी ईयर है। इसके अलावा अगर आप S C S T candidate हो तो आपको फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलता है, यानी कि जो मैक्सिमम फोर्टी ईयर है उसमें प्लस फाइव करोगे तो forty five S T S C को हो गया। ऐसे ही third forty three O B C candidate के लिए हो गया। और यहाँ पर अदर जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है उनके लिए ten year, thirteen year, fifteen year का एज रिलैक्सेशन देखने को मिलता है। अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आप ओनली टेंथ पास हो और आप पे मैथमेटिक्स और इंग्लिश सब्जेक्ट अगर आपके टेंथ में है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हो।
और इसके अलावा जिस भी स्टेट से आप अप्लाई करते हो, जिस भी जोन से, वहाँ की आपको लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर आप असम के हो तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज असमी आनी चाहिए। ऐसे ही अगर आप यूपी के हो तो हिंदी लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। तो ऐसे ही इसकी लोकल लैंग्वेज होती है। जिस भी स्टेट के हो वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये फॉर्म आप ऑनलाइन ही सबमिट कर सकते हो Indian post G D S online dot government dot in पे। जो इसकी एग्जामिनेशन फ़ीस होगी, जर्नल, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए हंड्रेड रुपीज़ है। और जितनी भी फीमेल कैटेगरी की स्टूडेंट हैं, चाहे वो जर्नल की हों, ओ बी सी की हों, एस सी एस टी की हों, ई डब्ल्यू एस की हों या फिर पी डब्ल्यू डी की हों, उनके लिए बिल्कुल फ्री होता है, ज़ीरो रुपीज़ होता है। और एस सी एस टी चाहे कोई भी मेल हो फीमेल हो, उनके लिए ज़ीरो रुपीज़ होता है। अप्लाई करने का आपको प्रोसेस यहाँ पे मिल जाएगा। Candidate who desire to apply online will have to register himself herself in a portal. ये पोर्टल का एड्रेस है with the following basic detail to obtain the registration number. आपको बेसिक डिटेल आपको ये जितनी भी है ये चाहिए होगा, आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो। दो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ेंगे, आपका रिसेंट फोटोग्राफ और सिग्नेचर। यहाँ पर आप जॉब प्रोफाइल देख सकते हो, जो BPM यानी कि ब्रांच पोस्ट मास्टर होते हैं उनका क्या जॉब करना पड़ता है। यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेके आप इसे रीड कर सकते हो। ऐसे ही असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर का जॉब प्रोफाइल है कि उन्हें क्या वर्क करना पड़ता है, यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके उसे रीड कर सकते हो। ये डाक सेवक की जो जो प्रोफाइल है वो है, आप इसे स्क्रीनशॉट लेके रीड कर लेना। सिलेक्शन प्रोसेस बिल्कुल डायरेक्ट है, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा। जो आपके टेंथ की मार्कशीट है उसके बेस पे मेरिट बनेगी। अगर आपका मेरिट लिस्ट में नंबर आ जाता है तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल है, कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, बस आपके टेंथ के मार्क्स के बेस पे ये आपकी मेरिट बनाएंगे। और सपोज़ अगर आपके सेवेंटी पॉइंट सिक्स टू आए थ्री फाइव, तो ये डेसिमल के फोर डिजिट तक काउंट करेंगे, ठीक है। तो ऐसा कुछ इसका फॉर्म है। आप इस फॉर्म को भी इस वेबसाइट पे जाकर नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके रीड कर सकते हो। और मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे दूंगा, इसका जो ये वाली वेबसाइट है और डायरेक्ट जो रजिस्ट्रेशन होगा ऑनलाइन आप अप्लाई करोगे उसका भी दे दूंगा। तो आज की वीडियो में यही अपडेट देना था। वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक कर सकते हो, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना, और जिसे भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है उसे आप शेयर भी कर सकते हो। Thank you guys.